भजनलाल सरकार एक्टिव मोड पर है और साथ ही कैबिनेट में कई अहम फैसले लिए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब आपको बता दें कि महिलाओं को पुलिस भर्ती में मिलेगा 33 प्रतिशत का आरक्षण। भजनलाल कैबिनेट का ये बड़ा फैसला सामने आया। कई अन्य बड़े फैसले और अहम फैसले भी हम आपको बताएँगे। साथ ही आपको बता दें कि भजनलाल सरकार की कैबिनेट में बैठक में बुधवार को बड़े फैसले लिए गए हैं। महिलाओं को पुलिस विभाग की भर्ती में तैंतीस फीसदी यानी कि थर्टी थ्री परसेंट आरक्षण मिलेगा, रिजर्वेशन उन्हें दिया जाएगा। इसके लिए कैबिनेट ने राजस्थान पुलिस अधीनस्थ सेवा नियम उन्नीस सौ नवासी में संशोधन किया है। अब विशेष योग्यजन सरकारी कर्मचारी की मृत्यु होने पर उसके आश्रितों में उसके करीबी रिश्तेदार भी शामिल हो सकेंगे। कर्मचारी के माता-पिता, भाई और बहन में से किसी को भी पेंशन मिल सकेगी। बैठक में अलग-अलग 10 एजेंडों पर चर्चा हुई। इसमें पुलिस अधीनस्थ चयन सेवाओं के नियमों में संशोधन करने समेत कई बड़े और अहम फैसले लिए गए हैं। तो तमाम अहम फैसले और सबसे बड़ी बात, जो ये फैसले लिए गए हैं इन्हें विधानसभा उपचुनाव से पहले कैबिनेट की बैठक में लिया गया है। इसी वजह से कई लोग इसे विधानसभा उपचुनाव से पहले वोटर्स को आकर्षित करने का पैतरा भी बता रहे हैं। हालांकि ये निश्चित तौर पर जिस तरीके से पुलिस विभाग में तैंतीस फीसदी महिलाओं को आरक्षण दिया गया है तो वाकई में एक सराहनीय पहल, महिलाओं को आगे बढ़ाने की ये पहल। इससे पहले भी एक अहम फैसला लिया गया था कि शिक्षा के साथ मेडिकल के लिए भी बनेगी ट्रांसफर पॉलिसी और आउटडोर इलाज खर्च की लिमिट अब तीस हजार लिपिक, तो वहीं चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को प्रमोशन में राहत। तो वहीं विधानसभा उपचुनाव से पहले भजनलाल सरकार की कैबिनेट में एक और अहम फैसला लिया गया, जिसमें सरकार ने कर्मचारियों की डेथ ग्रेच्युटी को 20 लाख से बढ़ाकर 25 लाख कर दिया था। तो ये अहम फैसले और विधानसभा उपचुनाव से ये पहले ये फैसले, इसी वजह से इनको लेकर के चर्चाएं जोरों शोरों पर हो रही है। हालांकि अब ये देखना महत्वपूर्ण हो जाता है कि विधानसभा उपचुनाव में ये फैसले कितना कमाल कर पाते हैं, कितना करिश्मा कर पाते हैं, क्योंकि राजस्थान में जिन सीटों पर उपचुनाव होना है वहां पर सियासत फिलहाल गरमाई हुई है, सियासी पारा हाई है और लगातार नए नए दांव पेच वहां पर खेले जा रहे हैं। पर इससे पहले, चुनाव से पहले ये फैसला क्या रहेगा, क्या फैसला होगा, ये महत्वपूर्ण।